कई बार दुश्मन को हराने से ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है उसे कमजोर दिखाना उसे चड़ाना और रूस की राष्टपती व्लादमिर पुतिन इस रणीती के माहिर खिलाडी माने जाते हैं पुतिन ने मोसको की सबकों पर हथियारों की एक परेड निकाली है ये परेड अमेरिका की राष्टपती बाइडन को चुबने वाली है मॉस्को की सलकों पर हत्यारों की नुमाईश हो रही है आने जाने वाले रूसी नागरिक टैंकों बत्तर बंगारियों की फोटो ले रहे है बच्चे, बड़े, सब बहुत ध्यान से युद्ध में इस्तेमाल हत्यारों को देख रहे है ये टैंक और तोफ रूस के रही है ये सबी रूस के दुश्पन पश्चिमी देशों के हत्यार है जिने रूस की सेरा ने यूक्रेन युद्ध में तबहा किया है बरबाद करने के बाद रूसी सेरा ने इन्हें अपने कबजे में ले लिया और अब उनकी प्रदर्शने लगा दी गई रूस ने इन हत्यारों के साथ बड़े-बड़े फ्लैग भी लगा रखे है जिन पर रूसी भाषा में लिखा है विजय हत्यारों पर पश्चिमी देशों के जहंडे भी बने हुए है यह अमेरिका का अबराम्स टैंक है जो अमेरिका ही नहीं दुनिया के सबसे ताकतवर टैंक में एक माना जाता है अमेरिका ने इसे रूस के खिलाफ इस्तेबाल करने के लिए यूकरेन को दिया था लेकिन रूस ने अमेरिका के इस टैंक को कबार बना दिया ये जर्मनी का सबसे ताकतवर टैंक माना जाता है नाम है लेपड अब ये लेपड रूस की जंजीरों में है बेकार पड़ चुके लेपड टैंक को भी रूस ने नुमाईश में लगा दिया ये फ्रांस का टैंक है लिसे रूस यूकरेन की युदबुमी से उठा कर लाया है रूस के धमाकों ने इस टैंक को शोपीज बना दिया है ये स्वीडन का टैंक AMX-83 है जिसे यूक्रेन को दिया गया था ताकि रूस पर वो हमला कर सके लेकिन रूस ने इसे किसी हमले लाइक छोड़ा ही नहीं जंक के मैदान में रूस ने यूक्रेन के स्वीडन टैंकों को तबाह किया है उनमें से कुछ टैंकों को रूसी से ना अपने जात मौस्कों लेकर आई है टैंक और तोप के अलावा रूस ने जंग के मैदान से बिटन की बक्तरवन गारियों को भी अपने कबजे में लिया है सौथ अफरिका और श्रिलिया और तुर्किये के भी बरबाद हो चुके हत्यारों का प्रदर्शन मौसकों में किया गया है इस प्रदर्शनी का मकसद अमेरिका समेथ तमाम पश्चिमी देशों को शर्मसार करना है और ये बताना है कि रूस की ताकत के आगे उनके हत्यार कहीं नहीं टिकते मौसकों में ये प्रदर्शनी 9 माई तक चलेगी 9 माई के दिन को रूस विक्ट्री डे के रूप में मनाता है उस दिन मौसकों में रूसी सेरा की परेड निकलती है उस परेड में भी अमेरिका, बिटेन और फ्रांस के बेकार हो चुके हत्यारों के परेड निकाली जाएगी BiroD Report, Z-Media